हेलो गाइस, आप सभी का Bala Ki Rasoi यूट्यूब चैनल पर स्वागत है। आज की रेसिपी है दही वाली अरबी बनाना। तो आइए बनाते हैं दही वाली अरबी। दही वाली अरबी बनाने के लिए ये हमने पाँच सौ ग्राम अरबी ली है। इनको हमने अच्छे से धो लिया है। अब हम इन्हें उबलने के लिए रखते हैं। ये मैंने कुकर लिया है और कुकर के अंदर मैं ये अरबियाँ डाल दूंगी और साथ ही मैं इसमें एक गिलास पानी डाल दूंगी और इसमें मैं एक सीटी लगा लूंगी। ये हमारे कुकर में एक विसल आ चुकी है और गैस को मैंने बंद कर दिया है और स्टीम निकलने तक का हम इंतजार करेंगे। ये हमने एक कटोरी दही ली है। मैं इसके अंदर एक चम्मच बेसन डालूंगी और इसे मैं मिक्स कर लूंगी। जब तक हमारे कुकर की स्टीम निकलती है हम इसे अच्छे से फेंट लेंगे दही को और बेसन को। ये हमारी दही और बेसन अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब मैं इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डाल रही हूँ और एक छोटा चम्मच मैं इसमें लाल मिर्ची पाउडर डाल रही हूँ और एक चम्मच मैं गरम मसाला डाल रही हूँ। इसमें मिक्स करेंगे। मैंने इसमें अभी नमक नहीं डाला है और ये हमारा अच्छे से मिक्स हो चुका है। इधर मैंने कढ़ाई को गैस पे गर्म होने के लिए रख दिया है और अब मैं इसके अंदर ऑयल डालूंगी। ये मैंने एक छोटा चम्मच अजवाइन ली है। अजवाइन को मैं हाथ से क्रश कर लूंगी। इधर हमारा ऑयल गर्म हो चुका है, इसमें मैंने अजवाइन डाल दी है। साथ ही एक चम्मच मैं इसमें कस्तूरी मेथी डाल दूंगी और एक चम्मच मैं इसमें देगी मिर्च डालूंगी। कर लूंगी मैं। तो ये मैंने दही का पेस्ट बनाया है, इसमें मैं पानी डालूंगी और इसे मिक्स करूंगी। मैंने लगभग आधा गिलास पानी डाला है इसमें और इसको मैं इसमें डाल दूंगी। थोड़ा सा पानी और डालूंगी। मैंने टोटल इसमें सवा गिलास पानी का इस्तेमाल किया है। और अब मैं इसमें नमक डालूंगी स्वाद अनुसार। आप अपने स्वाद अनुसार नमक का प्रयोग करना। और इसे मैं उबलने दूंगी।
जब तक हमारे कुकर की स्टीम निकल चुकी है और अब मैं अरबी को चेक कर लेती हूँ। एक फोक की मदद से देखूंगी। ये अरबी हमारी अच्छे से गल चुकी है जितनी हमें चाहिए थी, और इन्हें मैं निकाल लूँगी। मैं अरबियों को छील लूँगी। ये हमारी अरबी छिल चुकी है और मैंने इस प्रकार से टुकड़ों में कट कर लिया है। इधर हमारी ये ग्रेवी पककर तैयार हो चुकी है। अब मैं इसमें ये अरबी डाल दूंगी और इसे अच्छे से मिक्स करूंगी मैं, और इसे ढक के पाँच मिनट के लिए पकने दूंगी। तो आइए चेक करते हैं। देखो हमारी अरबी का कलर कितना बढ़िया आया है और कितनी अच्छे से बनकर तैयार हुई है। गैस को मैं बंद कर दूंगी। तो आइए इसे एक बाउल में सर्व करते हैं। ये हमारी दही की ग्रेवी वाली अरबी बनकर तैयार हो चुकी है और खाने में भी बहुत ही स्वादिष्ट है ये। और ये हमारी सब्जी बनकर तैयार हो चुकी है। अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।